राधे राधे। कृष्ण जन्माष्टमी कहते हैं, अगर आप जन्माष्टमी के मौके पर भगवान श्री कृष्ण को छप्पन भोग लगाएं तो भगवान जल्दी प्रसन्न होते हैं, क्योंकि कृष्ण भगवान के बाल स्वरूप का पूजन किया जाता है इस दिन। तो बालक यानी छोटा बच्चा आप नाना प्रकार की चीज़ें देते हैं, बाबू खा लो, बेटा खा लो। तो उसी प्रकार बाल गोपाल को भी आप मनाते हैं, खा लीजिए प्रभु, कुछ तो ग्रहण कीजिए। लेकिन क्या आपको पता है भगवान श्री कृष्ण को सबसे ज़्यादा किस चीज़ की, उन्हें सबसे ज़्यादा पसंदीदा चीज़ जो है वो क्या थी और उन्हें कैसे बनाएं, हम ये बताएंगे। देखिए, पौराणिक मान्यताओं के अनुसार नटखट बाल गोपाल को माखन यानी मक्खन बहुत पसंद था। माखन उन्हें इतना पसंद था कि अपने सभी दोस्तों के साथ मिलकर मक्खन चुराया करते थे, इसीलिए तो उन्हें माखन चोर भी कहा जाता है। और यशोदा मैया अपने हाथों से माखन मिश्री बनाकर कृष्णा कान्हा को खिलाती थी। दोस्तों, कैसे तैयार करेंगे माखन मिश्री का भोग? देखिए, सबसे पहले तो दूध को अच्छी तरह से आप गाढ़ा करके उबाल लें और हल्का सा गुनगुना जब रहे तब दूध में एक चम्मच दही को अच्छी तरह से घोलकर अब इस गुनगुना दूध को किसी गर्म जगह पर रख दें, ऊपर से प्लेट से ढककर छः घंटे तक जमने दें। जब दही जम जाए तब दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दें। अब दही एक मिक्सर में डालें, एक गिलास ठंडे पानी या बर्फ़ के टुकड़े डालकर फेंटें और उसमें से मट्ठा और मक्खन अलग हो जाएगा। अब मक्खन को एक गिलास पानी डालकर धो लें। अब मक्खन में तुलसी के पत्ते, मिश्री, बस तैयार है कान्हा का माखन मिश्री का भोग। अब भगवान को माखन मिश्री का भोग लगाएं और आपके जीवन की तमाम परेशानियां छू मंतर। तो बहुत आसान है माखन मिश्री का भोग लगाना। आप भी कान्हा को मनाएं और इस एक उपाय से पूरे छप्पन भोग का प्रसाद, फल, पुण्य फल पालें। तो दोस्तों, हम विदा लेते हैं। राधे राधे।